नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से मैं स्वागत करना चाहूँगा आपके अपने YouTube channel stock experts में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ttml के share के बारे में, यानी कि Tata Tele Services Maharashtra limited के share के बारे में। और इस share के दोस्तों, इस share से रिलेटेड हम विस्तार में चर्चा करेंगे, यानी ब्रीफली डिस्कस करेंगे कि इस share में हमें आगे क्या पोटेंशियल देखने मिल रहा है। और थोड़ा सा दोस्तों हम इसमें Technical Analysis भी ऐड करने वाले हैं, तो ये वीडियो अगर आप थोड़ा सा Technical Analysis से भी देखेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये video Tata Tele Services Maharashtra limited के share से रिलेटेड। दोस्तों सबसे पहले अगर आप ttml की करंट प्राइस देखेंगे तो इसकी करंट प्राइस 34.90 रुपीज़ के आसपास हैंग आउट कर रहा है। और अगर आप देखेंगे अभी ये तो 0.99% की गिरावट पे है। आज में, आज हमें इसमें 0.99% की गिरावट देखने मिली। पिछले पाँच दिनों का डेटा अगर हम देखें तो 2.65 रुपीज़ के आसपास है। वन मंथ में अगर हम देखें तो 1.97% लगभग। अगर हम देखें सिक्स मंथ की बात करें दोस्तों तो इसमें हमें थोड़ी सी बढ़त देखने मिलेगी, क्योंकि पिछले अगर हम देखें तो जून से ही ये बढ़ना स्टार्ट हुआ था और ऑलमोस्ट दोस्तों जुलाई तक इसमें हमें ग्रोथ देखने मिली। उसके बाद इसमें वापस से कंसोलिडेशन स्टेज आ गया, यानी कि एक हिसाब से दोस्तों अगर हम देखेंगे तो ttml का अभी share जो है वो कंसोलिडेशन स्टेज में है। और ये वापस अब कैसे जाएगा दोस्तों ये भी हम वापस डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। बट उससे पहले सबसे पहले तो ttml ने दोस्तों यहाँ पे अपना एक प्रोडक्ट लॉन्च किया है, उससे रिलेटेड हम आपको जानकारी देना चाहेंगे। अगर आप ये न्यूज़ पढ़ पा रहे होंगे Business Standard के द्वारा, Tata Tele Services Maharashtra launches customer experience platform. दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कस्टमर एक्सपीरियंस प्लेटफॉर्म इंडिया का पहला प्लेटफॉर्म है जो Tata Tele Services द्वारा यहाँ पे रिलीज़ किया गया है एज अ प्रोडक्ट। और ये प्रोडक्ट दोस्तों डायरेक्टली अगर आप नहीं जानते हैं तो Tata Tele Services के चैनल पार्टनर यानी जितने भी स्मॉल बिजनेसेस हैं उन्हें डायरेक्टली हेल्प करने वाला है। तो ये सबसे अच्छी बात हमें देखने मिल रही है। और जैसे कि हम आपको दोस्तों ऑलरेडी बताते आ रहे हैं कि ttml यहाँ पे अपने कंपनी में सुधार करने को देख रहा है। और इसी तरह अगर हम देखें दोस्तों तो यहाँ पे हमें सुधार के इसमें ये अपने प्रोडक्ट लॉन्च करते जा रहे हैं, नए नए प्रोडक्ट। इसी से रिलेटेड दोस्तों इनका कस्टमर एक्सपीरियंस प्लेटफॉर्म है। इससे रिलेटेड दोस्तों इन्होंने कुछ दिन पहले यहाँ पे एनएसई में भी बताया था, जिससे रिलेटेड प्रेस रिलीज़ आया था। और यहाँ पे अगर आप वो देखेंगे तो वो कॉपी आपके सामने दिख पा रही होगी। ये डायरेक्टली दोस्तों एनएसई के डेटा पे हमें मिला है। वेल, यही दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले अगर मैं आपको कस्टमर एक्सपीरियंस पोर्टल के बारे में बताऊँ यानी प्रोग्राम के बारे में बताऊँ दोस्तों, तो ये ttml के जो छोटे-मोटे बिजनेस पार्टनर हैं, यानी कि अगर हम देखें msme दोस्तों, उन सभी को डायरेक्टली हेल्प आउट करेंगे। और यहाँ पे अगर आपको नहीं पता टीटीबीएस यानी ttml या, या अगर हम टीटीबीएस भी बोले दोस्तों, टाटा टेली बिजनेस सर्विसेज करती क्या है, तो इससे रिलेटेड आप हमारे पुराने भी वीडियो देख सकते हैं, उसमें हमने आपको ब्रीफली बताया है।
वेल, यहाँ पे अगर हम देखें तो छोटे बिजनेसेस को ये डायरेक्टली हेल्प आउट करते हैं कनेक्टिविटी के लिए और जो भी छोटे मोटे दोस्तों यहाँ पे प्रोग्राम्स लगते हैं, जो भी इंडस्ट्रीज़ की रिक्वायरमेंट होती है वो सभी यहाँ पे TTML प्रोवाइड करता है टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। और इसी में दोस्तों यहाँ पे कस्टमर एक्सपीरियंस पोर्टल इन्होंने लॉन्च किया है, प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। ये यहाँ पे बताया जा रहा है दोस्तों कि TTML ने इससे पहले इसका बेटा टेस्ट किया था अपने सारे एम्प्लॉयज़ पे और वहाँ पे दोस्तों इनको सबसे अच्छा रिस्पांस देखने मिला है। यानी कि अगर हम देखें या अगर आप यहाँ पे देखेंगे, CEP has received very encouraging response from a customer during beta phase. Beta phase में CEP यानी कि कस्टमर एक्सपीरियंस प्रोग्राम को दोस्तों सबसे अच्छी बात यहाँ पे अगर हम देखें तो रिस्पांस मिला है और इसीलिए यहाँ पे ये माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में दोस्तों TTML अपने को काफ़ी अच्छा बना लेगा और धीरे-धीरे इनका दोस्तों प्रॉफिटेबल हमें बिजनेस नज़र आने लगेगा। वेल, इसी से रिलेटेड दोस्तों यहाँ पे हम थोड़ा सा इनके लास्ट कुछ दिनों के दोस्तों वैल्यू और वॉल्यूम की बात करेंगे, जो यहाँ पे अगर एनएससी के डेटा में हमें सामने नज़र देखने मिल रहा है। इसमें अगर हम देखें दोस्तों सबसे पहले तो नॉर्मली ये कंसोलिडेशन स्टेज में ही हमें देखने मिलता है, जब TTML में दोस्तों ज़्यादातर अगर हम देखें तो एक एक हिसाब से यहाँ पे ट्रेडिंग होती है, जो कि दोस्तों इन बिटवीन वैल्यू के जितनी होती है। अगर हम देखें तो एक रेंज के अंदर होती है दोस्तों, एक हिसाब से अगर हम बोले तो 10 लाख से 20 लाख के अंदर, और यही हमें यहाँ पे भी देखने मिल रहा है। पिछले एक महीने के अंदर अगर आप देखेंगे तो वॉल्यूम में दोस्तों हमें कुछ फ़र्क देखने नहीं मिला है, वही स्टेज हमें देखने मिल रही है। यानी कि अगर हम देखें वेल लास्ट तीन दिनों का डेटा देखें दोस्तों तो उसमें हमें थोड़ा सा फ़र्क देखने मिला है। 38 लाख के आसपास 15 सितंबर को ट्रेड हुआ है और ऑलमोस्ट 17 सितंबर की बात करें तो 26 लाख के आसपास यहाँ पे ट्रेडिंग हुई है। वैल्यू के हिसाब से दोस्तों हम बात कर रहे हैं, वॉल्यूम के हिसाब से माफ़ कीजिएगा। वेल यहाँ पे आप देख सकते हैं। वेल उसके बाद अगर आप देखेंगे तो वापस से वही रेंज में आ गया है, nine lakh, eleven lakh, nine lakh, twelve lakh, sixteen lakh, यही हमें यहाँ पे वॉल्यूम देखने मिल रहा है। वेल इससे रिलेटेड दोस्तों अगर हम वी वैप की बात करें, वी डब्ल्यू ए पी की, तो 34.93 ये हमें बता रहा है, यानी कि इस पे यही प्राइस है जिस पे बड़े इन्वेस्टर इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। और अगर सबसे पहले अगर हम वेबसाइट की ही बात कर लें TTML की, तो ये भी हमें अच्छी देखने मिल रही है, काफ़ी अच्छी तरीके से दोस्तों इसे सुधार किया गया है। वेल थोड़ा सा हम Technical Analysis पे जाएंगे और यहाँ पे अगर आप देख पा रहे होंगे अपने स्क्रीन पे तो दोस्तों मनी कंट्रोल के द्वारा ये यहाँ पे हम स्क्रीन देख पा रहे हैं। और इसमें अगर आप देखेंगे तो ये जो TTML की एक रेंज बनी हुई है 32.81 रुपीज़ के आसपास, जिसके आसपास दोस्तों यहाँ पे ये सपोर्ट का काम करता है ये लाइन। और यहाँ पे अगर आप ये लाइन देखेंगे दोस्त, इसके पास जब भी TTML का शेयर आता है तो वापस जंप आउट करता है। और ऑलमोस्ट दोस्तों अगर आप अभी तक की हिस्ट्री भी देखेंगे तो TTML कंसोलिडेशन के स्टेज में बराबर यही पॉइंट पे आके वापस ऊपर चला जाता है, यानी कि ये काफ़ी अच्छा सपोर्ट का काम करता है। इससे पहले दोस्तों अगर हम देखें जब TTML में ट्वेंटी टू रुपीज़ के आसपास वाली रैली आई थी तो उसमें दोस्तों ट्वेल्व रुपीज़ के आसपास का सपोर्ट लेवल बना था।
यानी कि अगर हम देखें, अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो टेन टू नाइन रुपीज़ के आसपास का भी सपोर्ट बना था, बट एक बट एक प्रॉपर सपोर्ट दोस्तों ट्वेल्व रुपीज़ के आसपास था, जिसके आसपास लगभग TTML के शेयर ने वन टू टू मंथ के आसपास यहाँ पे कंसोलिडेशन दिखाया था। अगर आप देखेंगे मार्च से लेके अप्रैल तक, अप्रैल से मई तक इसने कंसोलिडेशन किया था। वेल, उसके बाद अगर हम देखें तो जब इसमें दोस्तों मई के एंडिंग में जब इसमें दोस्तों हमें बढ़त देखने मिली, वापस सर्किट देखने मिला, तो वापस ये वन मंथ के लिए डायरेक्टली अपर सर्किट के लिए चला गया और ऑलमोस्ट उसके बाद दोस्तों हमें फिर से कंसोलिडेशन स्टेज वही नज़र आ रहा है। और ऑलमोस्ट दोस्तों अगर आप देखेंगे तो दो मंथ पूरे होने वाले ही हैं, यानी कि अगर हम देखें तो आने वाले दिनों में मे भी हमें वापस से TTML के शेयर में रैली देखने मिल सकती है। वेल ये दोस्तों थ्रू Technical Analysis है, तो यहाँ पे दोस्तों हम डायरेक्टली कंफर्मेशन कॉल तो नहीं दे सकते हैं, लेकिन एक वी वेब के हिसाब से दोस्तों अगर हम देखें तो थर्टी टू रुपीज़ के आसपास काफ़ी अच्छा सपोर्ट है TTML का। आरएसआई की अगर हम बात करें तो वो भी 44 पे स्टैंड करती है और जब दोस्तों ये 60 के ऊपर जाए तब आप बाइंग ऑप्शन देख सकते हैं, क्योंकि क्योंकि अगर हम नॉर्मली देखें तो 60 के ऊपर कोई भी दोस्तों शेयर जाता है तो एक बुलिश ट्रेंड मानी जाती है और वही हमें TTML में भी देखने मिल सकता है। वेल ये कब देखने मिलेगा, इसके पीछे दोस्तों अगर हम देखें तो TTML से रिलेटेड जब कोई बड़ी न्यूज़ आएगी तब ये हमें देखने मिल सकता है रैली। और अब की रैली दोस्तों TTML को मे बी हंड्रेड के पार भी ले जा सकती है, तो ये भी अच्छी बात हो सकती है TTML के शेयर के लिए। इससे रिलेटेड दोस्तों मैं आपकी भी राय जानना चाहूँगा, नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा आप क्या सोचते हैं TTML के शेयर से रिलेटेड। और इसी के साथ दोस्तों ये वीडियो हम समाप्त भी करना चाहेंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ दोस्तों एक इंपॉर्टेंट अपडेट है, ये TTML का शेयर जो हमने ये वीडियो बनाया है दोस्त, ये डायरेक्टली हमने कोई financial advice के थ्रू नहीं बनाया है, ना कि हम कोई financial advice दे रहे हैं दोस्तों। और यहाँ पे अगर हम देखें तो ना ही हम SEBI registered कोई financial advisor है। नॉर्मली एक एजुकेशन पर्पस के लिए ये वीडियो बनाया है, तो डायरेक्टली दोस्तों आप सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए ही लीजिएगा। वेल, इसी के साथ ये वीडियो हम समाप्त करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।